महोबा में चीन के सामानों की हुली जलाए गई कुल मिलाकर देश में चीन के खिलाफ गुसा चरम पर है आज तक दिरो हमारे भारती सैनिकों को गलवान घाटी में चाइनीज जो सैना थी उसने धोके से जड़ब के नाम पर 20 कतल किये हमारे जो सैना के करनर साहब थे आदर्णिय संतोष वागुजी उनको और उनके साथ 20 सैनिकों की जो शहादत हुई है उसको हम लोगों ने श्रद्धानजली देते हुए यह शपतली है कि हम चाइनीज सामान का बहिशकार करेंगे लोगों से आग्रह करेंगे आंदोलन अगर हमें करना पड़ेगा तो हम आंदोलन की राह भी अक्तियार करेंगे क्योंकि चाइनीज ने 1962 में भी हमें धोखा दिया इसके बाद 1967 में भी उसने शांती वारता में कहा कि नहरुजी से की चीनी और भारती हम भाई-भाई हैं लेकिन उसने ऐसा नहीं किया और उसी तरम कुछ जारी रखते हुए आज उसने हमारे सैनिकों के साथ धोके से जो कतल किया है मैं उसको कतल कहूंगी और हमारे सैनिकों को जो शहादत देनी पड़ी उसके लिए हम अपने भारती सैनिकों की इस शहादत का बलिदान का हम भरोसा दिलाते हैं कि हम वीरों की इस भूमी आला से आलहु दल की नगर्य महोभा से हम लोगोंने जो अभयान जालू किया है वो अभयान अनवरत जारी रहेगा और लोग शपत अभयान भी हमें जारी रखेंगे और हां स्ताक्षर अभयान भी दर-दर जाकर की निवेधन करेंगी कि उठो जागो आज जिस तरह से हमने अपने द बाइसकार करो चीनी सामान का बाइसकार करो बंदे बात्रा बंदे बात्रा